नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है कॉमिक्स बाइट पर और आपके सामने है Raj Comics बाय संजय गुप्ता के प्रकाशन द्वारा रिसेंटली जो रिलीज़ की गई हैं कॉमिक बुक्स। इसमें बहुत सारे डाइजेस्ट हैं जिसमें नागराज और ध्रुव के डाइजेस्ट आपको सामने दिख रहे होंगे। साथ में है Sarvnayak Sthapatya Khand का एक कलेक्टर एडिशन और नई कॉमिक्सें भी हैं जिसमें है संक्रमित और जा वध कर। इसे मैंने मंगवाया है देव Comics स्टोर से और बहुत दिनों बाद ये पार्सल आया है देव के द्वारा मुझे, जो प्राप्त हुआ है, कल ही प्राप्त हुआ है मुझे। तो चलिए Unboxing तो मैंने कर ली है और वन बाय वन इन सभी प्रोडक्ट्स को देखते हैं। चलिए let's start with I think Sarvnayak deserve करती है, नया इशू है। चलिए पहले गुडीज़ देखते हैं जो फ्री गुडीज़ आई हैं इसके साथ। तो यहाँ पे ये तो पक्का अभेद लग रहा है मुझे, है ना। इसके हाथ देखिए आप। और क्या है यहाँ पे भी कोई है, ये पहचान में नहीं आ रही कौन है। ये कौन है, सुवरिया। तो ये क्यूट स्टैंडीज हैं छोटे छोटे, ये देखिए बड़े ही सुंदर हैं। देन वी हैव जादूगर। जादूगर सीरीज़ में जो पात्र दिखाई दिया था जादूगर, मुझे तो वही लग रहा है ये। हाँ, ये देखिए कवर पे भी दिख रहा है आपको। तो ये कुछ मैग्नेट स्टिकर और स्टैंडीज हैं और साथ में है एक आर्ट कार्ड सर्वनायक का, जहाँ पे आप देख सकते हैं जो कवर था उसी को एक आर्ट कार्ड बना दिया है। इसमें गगन है, वक्र है, विनाश दूत, लिजाब, जादूगर सभी दिख रहे हैं, अभेद है ना। अच्छा आर्ट कार्ड है ये। और साथ में दिया हुआ है एक आभार पत्र जहाँ पे सर्वनायक के बारे में जानकारी दी गई है। चलिए, तो ये तो थे फ्रीबीज़, काफ़ी अच्छे फ्रीबीज़ दिए इस बार और काफ़ी सारे हैं। ये देखिए आप, वन टू थ्री, काफ़ी सारे हैं। चलिए, पेपर बैग भी रिलीज़ हुआ इसका, लेकिन मैं क्योंकि सी कलेक्ट करता हूँ तो मैंने सी मंगवाया हुआ है। ये देखिए इसका स्पाइन, संख्या 43, प्राइस 700, 10% आप लेस कर लीजिएगा। और यहाँ पे युगम भी दिखाई पड़ रहा है। It's a sort of you know extension to Sarvnayak universe, और कैसे ये एडिशनल कैरेक्टर्स जो हैं किंग Comics के और Raj Comics के सर्वनायक में एंट्री करते हैं उसके बारे में इस खंड में जानकारी दी गई है। ये प्रथम अध्याय है, इसके बाद शायद दूसरा अध्याय भी आएंगे। चलिए इसको ओपन करते हैं। कवर जो है हेमंत जी ने बनाया है।
वाह, आर्ट वर्क तो काफ़ी कमाल का है यार। हम्म? लिज़ा है, वेगा दिख रहा है, ये कौन है? यह भेद है। आर्ट वर्क तो काफ़ी अच्छा है। अच्छा, यहाँ पे चित्रांकन में नरेश कुमार, दिलदीप सिंह, विनोद कुमार, सुशांत पंडा, अरे ईशान त्रिवेदी, क्या बात है, बहुत सारे लोगों के नाम हैं। और मुखपृष्ठ में हेमंत कुमार जी संपादक, उत्तम चंद जी भी साहित्यकार के रूप में दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ पे। क्या बात है उत्तम जी, आपको हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बढ़िया। और ओके, लेखक का नाम नहीं है यहाँ पे, कुछ कंट्रोवर्सी भी हो रही थी शायद से कि नितिन मिश्रा जी ने लिखी है और उनका नाम नहीं है। अब ये भूलवश है या पता नहीं इसके पीछे कोई स्पेसिफिक रीज़न है, ये तो प्रकाशन ही जाने, लेकिन I will not go to that controversy, ये उनका लुकआउट है। खैर आगे बढ़ते हैं। ये पेज काफ़ी सुंदर है, सर्वनायक का जैसा होता है। और ये देखिए यहाँ पे युगम दिखाई पड़ रहा है यार, देख रहे हैं आप कैमरे में क्या बढ़िया लग रहा है देखने में यार, फॉरेन की Comics जैसी होती हैं वो वाला फील आ रहा है डार्क टोन में। और यहाँ पे भीम का एडिक है, अज्ञात मतलब Aghori, then we have ten deadliest, और भी बहुत सारे लोग हैं और इनके पीछे की कहानी बताई गई है। ये आर्ट वर्क काफ़ी अलग सा है क्योंकि बहुत सारे लोगों का आर्ट वर्क है, तो आपको भिन्न भिन्न तरह के आर्ट फॉर्म्स इस कॉमिक बुक में देखने को मिलेंगे। कुछ ओके ओके लग रहे हैं, कुछ पैनल काफ़ी सुंदर बने हैं, क्या बात है। यहाँ पे भी कुछ अलग देखने को मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों ने काम किया है, तो बिल्कुल एक मिक्स्ड बैग टाइप का ये बुक निकल के आया है अंदर से। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये Raj Comics का स्टैंडर्ड नहीं है जो यहाँ पे दिख रहा है मुझे पैनल है ना, सॉर्ट ऑफ फिलर कॉमिक्सों में ऐसा आर्टवर्क बीच बीच में आता था, बट इससे बेटर हो सकता है, ये काफ़ी बेटर है ये वाले पेजेस। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे शायद किसी और का आर्टवर्क है। अब ये देखिए ये पूरा बदल गया है यहाँ से, वाह वाह, ये कमाल का है काम यार। अरे भाई साहब ये तो कुछ अलग ट्रीटमेंट है, बहुत ही शानदार यार। ये पक्का त्रिवेदी जी हुए हैं, ईशान त्रिवेदी जी। ओ हो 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 भाई, तो मतलब वहाँ पे जो आर्टवर्क कम लग रहा था, यहाँ पे उसकी कमी भरपाई पूरी हो रही है भाई साहब। ओह भाई टू गुड।
उसके बाद यहाँ पे फिर कुछ बदलाव आ गया है बीच में। यहाँ पे भूतनाथ की एंट्री होती हुई, यार तो कुछ तो अलग किया है बिल्कुल, है ना। This is Lisa, this is Yugam, तो कुछ अलग तो किया है डेफिनेटली, कोशिश कुछ और करने की है। ये देखिए आर्टवर्क, ये बेहतर है, काफ़ी बेहतर है। पेज काफ़ी मोटे हैं यार, ये थिकनेस बहुत ज़्यादा है, ये मेरे को समझ में नहीं आता कि कभी थिकनेस मोटी होती है कभी पतली होती है, एक स्टैंडर्ड क्यों नहीं होता। मुझे ये थोड़ा सा एक क्वेश्चन हमेशा रहता है मुझे, क्योंकि हम लोग को अलग-अलग टाइप के पेजेस दिखाई पड़ते हैं Comic Books में। शायद यहाँ पे अभेद भी आता हुआ दिख रहा है और जादूगर भी दिखाई पड़ गया है। यहाँ पे फिर से एक्शन में है अभेद, लिजा और मेरे ख्याल से वेगा। और ये है कंबाइंड एडिशन Sarvnayak Sthapatya Khand का। तो इसमें मुझे विनाश दूत और गगन दिखे नहीं होंगे बीच में, पता नहीं शायद नज़र नहीं गई हो मेरी। ओवरऑल मैं बोलूँगा मिक्स्ड रिएक्शन, बहुत बहुत अच्छा नहीं, बहुत बुरा भी नहीं, इन बिटवीन बीच में कहीं पे मैं इसको रखूँगा, क्योंकि सर्वनायक है तो पढ़ना ही है, मिस नहीं कर सकते स्टोरी को। बहुत लंबी स्टोरी चल रही है, बहुत सालों से फॉलो कर रहे हैं हम लोग, तो लेना तो बनता है यार, है ना। आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिएगा मुझे कि आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद आया, है ना। चलिए इसके बाद बात करेंगे नए Comics की। तो ये नई Comics है और उसके बाद जो अगली Comics है वो है शुद्धिकरण श्रृंखला से भेड़िया की संक्रमित। ये देखिए, ये प्रिंटिंग बहुत अच्छी हुई है, सिंगल इश्यूज़ हैं, क्या बात है, ये काफ़ी पसंद आता है मुझे। चेहरावत जी का कवर है, शानदार कवर है। लेखक का नाम है अनुराग सिंह, यहाँ पे उसमें नहीं था। <laughs> ओके, विवेक मोहन, नरेश कुमार, तो अच्छी बात है। और ये संक्रमित आपकी शुरू हो रही है, कहानी आगे बढ़ रही होगी मेरे ख्याल से। इसके तीन चार अंक प्रकाशित हो चुके हैं और ये पांचवी बुक है आई थिंक। ये देखिए श्रृंखला भाग पाँच, तो शुद्धिकरण सीरीज़ चल रही है, उसका ये पार्ट है पांचवा। और जाहिर सी बात है मैं सीरीज़ को अभी फॉलो नहीं कर रहा हूँ, मैं जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो पढ़ूँगा पूरी, है ना। मैंने एक दो इश्यूज़ पढ़े थे, मुझे पसंद आई, मैंने रिव्यू भी किए थे, लेकिन मैंने अभी छोड़ रखा है, जब पूरी हो जाएगी तो पढ़ेंगे उसे, है ना।
फिर बात करेंगे इसकी रिव्यू की या इसके आर्ट की या इसकी कहानी की, क्योंकि अभी मैं बहुत फॉलो नहीं कर रहा हूँ इसे। प्रिंट अच्छा हुआ है। अब पेपर क्वालिटी अगर मैं बोलूँ तो ये मोटे कागज़ हैं। हाँ, ये ग्राफिक नॉवल में जो आते हैं ना आपके बीच बीच में, मार्वल डीसी में जो मैंने देखे हैं कहीं, वो ऐसे कागज़ यूज़ करते थे, तो ये उसी कैटेगरी में है। लेकिन सभी कॉमिक बुक ऐसी नहीं होती, कुछ खास ही होती हैं। तो रीज़न क्या है इसको यूज़ करने का, I don't know, प्रकाशन बता पाएंगे। बट ड्यूरेबिलिटी बढ़ेगी इससे नो डाउट Comics की। चलिए, ये अच्छी है बुक, ढाई सौ रुपये है, टेन परसेंट लेस करके आपको ये दो सौ के आसपास कुछ पड़ेगी, है ना। ये संक्रमित, चलिए संक्रमित को यहाँ रखते हैं। फिर अगली बुक है, ये है रक्त कथा सीरीज़ में डोगा की जा वध कर। ये अंतिम भाग है कॉमिक बुक श्रृंखला जो चल रही थी रक्त कथा उसका, और ये मैच्योर कंटेंट है। और हाँ, यहाँ पे हलकान सिंह और डोगा, दोनों डोगा के क्लासिक पोज में दिख रहे हैं। जो पहला एड आया था डोगा, डोगा का विज्ञापन वाला, उस एड में वो ऐसे ही खड़ा था, और ये दोनों इसमें भी ऐसे ही खड़े दिखाई पड़ रहे हैं। प्रिंट काफ़ी अच्छा है, यूवी प्रिंट वाला। पीछे थोड़ी बहुत जानकारी, जा वध कर रक्त कथा। तो थिक बुक है ये भी यार, काफ़ी थिक है। यहाँ पे है आभार पत्र, परिकल्पना, चित्रांकन, साहित्कार, तो क्या बात है, टीम है पूरी। ये ये काफ़ी अच्छा मुझे फॉर्मेट लगा जो संजय जी लेके आए हैं ग्राफिक नॉवेल वाले फॉर्मेट में, बिग साइज़ में बहुत बढ़िया लगता है Comics यार, आर्ट वार्ट बहुत सुंदर लगता है देखने में, तो ये अच्छा काम किया उन्होंने। आगे देखूं तो आर्ट वर्क दिलदीप जी का बहुत अच्छा है। कहानी भी काफ़ी पेचीदा और काफ़ी भावनात्मक रूप से आगे बढ़ चुकी है। दो तीन पिछले कॉमिक्सों में मैंने दो या तीन पार्ट पढ़े हैं, अभी दो पार्ट पढ़ने बाकी हैं इसको लेके, पांचवा और अंतिम भाग ही है। तो जैसे ही पढ़ लूँगा तो मैं आपके समक्ष रिव्यू लेके प्रस्तुत होऊंगा और फिर बात करेंगे और चर्चाएं करेंगे इसके अच्छे पक्षों की और इसके कमज़ोर पक्षों की। लेकिन अभी फ़िलहाल ये भी जो जीएसएम है काफ़ी थिक है इस पेपर का, और आर्ट वर्क तो नो डाउट काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं, काफ़ी ख़तरनाक आर्ट वर्क, क्या बात है। ब्रूटल भी है, इसलिए मैच्योर कंटेंट लिखा हुआ है। ओहो हो भाई, डोगा तो डोगा है, डोगा का कानून अलग चलता है, वो समस्याओं को हल नहीं करता बल्कि जड़ से उखाड़ फेंकता है, है ना। कचरा पेटी पहली किताब थी ये श्रृंखला की, और यहाँ पे शायद ये ख़त्म हो चुकी Comics, अंत इसका हो चुका है। और कहानी पढ़ के आपको ज़रूर बताएंगे कि क्या है जा वध कर की, और पूरी रक्त कथा सीरीज़ का एक जो सार होगा उसे प्रस्तुत करेंगे आपके समक्ष।
चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ डाइजेस्ट हैं, इनकी मैं बातें बहुत नहीं करूँगा। कॉमिक बुक पुरानी ही है लेकिन कवर आर्ट नया है इसलिए मंगाया है मैंने। बिग साइज़ में नहीं थी मेरे पास, ये पहली बार प्रिंट हो रही है तो आप भी मंगा सकते हैं। This is Nagraj digest five. ये हेमंत जी का शानदार आर्टवर्क है, इस आर्टवर्क के लिए मंगवाया है। देखिए देखिए अद्भुत लग रहा है देखने में। सी नागराज, इसमें ये सारी कॉमिक्सें हैं। और प्रिंट की बात करूँ तो क्या बात है, ये देखिए ये ये जो कागज़ है ना ये अलग है, इसकी थिकनेस अलग है, इसका जीएसएम अलग है। तो ये ये अच्छा है या बुरा है I don't know, मतलब मैं मुझे इतना नॉलेज नहीं है बेसिकली, क्योंकि मैं पब्लिशर नहीं हूँ। वो जीएसएम थोड़े ज़्यादा थे, ये कम है, बट ये पकड़ने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, लुक एंड फील काफ़ी अच्छा है। तो ये मेरी पर्सनल मतलब एक व्यू पॉइंट आप बोल सकते हैं, है ना। यहाँ पे क्या रे क्या बात है यार, फेवरेट Comics मेरी, जादू का शहंशाह, क्लासिक नागराज के प्रशंसक हिट लाइक, है ना। और ओ हो हो कवर देखिए, नागराज तूफान जू थोड़ांगा, और डाइजेस्ट फोर का भी ऐड है पीछे, ये कुछ अलग है। अजगर का तूफान, काबू की खजाना, तो काफ़ी सारी यहाँ पे कॉमिक बुक है। ये देखिए काफ़ी अच्छा काम किया है। ये है डाइजेस्ट फोर, ये देखिए आपके सामने जो है, है ना। इसका भी आर्टवर्क जो है हेमंत जी ने बनाया है। ये सभी आर्टवर्क मेरे ख्याल से हेमंत जी ने ही बनाए हैं नागराज की Comics पे, है ना। ये टोपी और ओवरकोट में उसका क्लासिक या लुक एंड फील बहुत अच्छा है डाइजेस्ट का, प्रीमियम है बिल्कुल। सात सौ रुपये मतलब सत्तर माइनस कर लीजिए, छः सौ तीस। हम्म, कमाल, नागराज का दुश्मन। ये देखिए यहाँ पे मेट्रो मैन, हालांकि ये सुपरमैन था पहले, ताजमहल की चोरी के बाद ये जादूगर शाकूरा है मेरे ख्याल से। और जब वो दोबारा आता है शाकूरा यहाँ पे, तो यहाँ पे उसको स्पाइडरमैन, सुपरमैन और बैटमैन मिलते हैं, बट शायद कॉपीराइट इश्यूज़ के कारण इसे बदल दिया गया। I hope कभी ऑफिशियल क्रॉसओवर हो तो मज़ा आए। आ, मेरे पास तो ओरिजिनल भी है तो <laughs> मुझे कोई ऐसा दुख नहीं है, बट हाँ अगर ओरिजिनल होती तो और आनंद आता। बौना शैतान, टीपू की तलवार, क्या बात है यार। Deep diving into the old days, old days nineties basically, जब पतली Comics आती थी थर्टी टू पेजेस वाली जनरल, बहुत ही शानदार। This is digest four.
नाम देख सकते हैं आप। जानकारी ब्लॉग पे भी उपलब्ध है, आप चाहिए तो ब्लॉग पे जाके इन Comics की पूरी जानकारी ले सकते हैं। और ये है डाइजेस्ट छः, लुक एंड फील बहुत शानदार है यार। संख्या छः ये Comics हैं। सोशल टच पॉइंट्स, थोड़ांगा की मौत, मिस्टर 420। बहुत ट्रिवियाज हैं इन Comics में यार, और बहुत सारी बातें भी हैं। थोड़ांगा की मौत है और तूतेन खामेन, ये कौन सी है? ये ताजमहल की चोरी आ गई है ना, क्या बात है। और बकोरा का जादू, इच्छाधारी नागराज, मैंने तो जब ये रिलीज़ हुई थी तभी पढ़ी थी यार, तो मज़ा आ गया था बिल्कुल, है ना। आप लोगों की क्या राय है इन रिप्रिंट्स के बारे में, हमें ज़रूर बताइए। और इस पैक की अंतिम Comics है ये सुपर कमांडो ध्रुव डाइजेस्ट छः। डाइजेस्ट सात अभी तक आई नहीं है और उम्मीद है वो जल्द आ जाएगी, आने की पूर्ण संभावना है। और ये भी काफ़ी थिक है यार, ये देखिए संख्या छः। और इसका जो आर्टवर्क है वो बनाया है अनुपम जी ने, तो अनुपम जी के तो हम सभी फ़ैन हैं भाई। किरगी है, धोनी राज, और यहाँ पे है रोबो बोना वामन। तो ये बिग साइज़ में शायद ध्रुव के सभी डाइजेस्ट हैं। ये देखिए शुरुआती वाले, वाह प्रिंट बहुत अच्छा हुआ है। पेज क्वालिटी आपको बता ही चुका हूँ, और बिल्कुल ओरिजिनल प्रिंट जैसा था वैसा ही है, ऐसा कुछ पिक्सल्स वगैरह नहीं फट रहे हैं। काफ़ी क्रिस्प आर्टवर्क दिख रहा है मुझे। ये देखिए आप लोग खुद देख सकते हैं कैमरे में, ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं। ऐसी भीनी भीनी खुशबू आ रही है नए प्रिंट की, कागज़ की, क्या बात है। बौना वामन, किरगी खैर अल्टीमेट भाई, ये तो कुछ अलग ही Comics थी यार। ओहो हो। और पीछे कुछ एड्स हैं, ये देखिए आप लोग। और ये है डाइजेस्ट नंबर छः, सात आएगी जल्द, है ना। सो, दोस्तों ये थी एक छोटी सी Unboxing हमारी ओर से Raj Comics बाय संजय गुप्ता के जो नए प्रकाशित अंक थे, जो रिप्रिंटेड डाइजेस्ट थे। आपको ये Unboxing कैसे लगी हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं आपसे किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। कॉमिक्स बाइट।